Hello everyone, welcome to my channel Prepare Together. I hope you all are doing good. आज इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश की यूनिवर्सिटीज़ के बारे में पढ़ेंगे। हिमाचल प्रदेश की सभी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ और private universities के बारे में हम पढ़ेंगे कि कौन सी यूनिवर्सिटी कहाँ पर है और कब एस्टेब्लिश हुई थी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। तो जो हिमाचल प्रदेश की फ़र्स्ट यूनिवर्सिटी थी वो एस्टेब्लिश हुई थी 1970 में और ये थी हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी जो कि समर हिल शिमला में है, जिसको एचपीयू भी बोलते हैं, समर हिल शिमला में, और ये एस्टेब्लिश हुई थी 1970 में। तो इसको याद रखिएगा, ये हिमाचल प्रदेश की फ़र्स्ट यूनिवर्सिटी थी। उसके बाद आठ साल के बाद सेकंड यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश हुई हिमाचल प्रदेश में, जो थी चौधरी श्रवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में है ये, और इसको एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी बोलते हैं, और ये एस्टेब्लिश हुई थी 1978 में। उसके बाद थर्ड यूनिवर्सिटी थी 1985 या फिर कुछ कुछ बुक्स में 1986 भी दिया गया होता है। तो ये दोनों ऑप्शन में से आपको जो भी ऑप्शन देखने को मिले, या 1985 या 1986, तो ये दोनों ही ऑप्शन आपको सही होंगे। तो थर्ड यूनिवर्सिटी ओपन हुई थी doctor Y S Parmar university of horticulture and forestry, और ये हुई थी एस्टेब्लिश सोलन में, और इसको नौणी यूनिवर्सिटी भी बोलते हैं। फोर्थ यूनिवर्सिटी थी यूनिवर्सिटी थी जो कि थर्ड यूनिवर्सिटी के काफ़ी सालों के बाद, यानी कि 24 सालों के बाद, जो जब थर्ड यूनिवर्सिटी के 24 साल के बाद फोर्थ यूनिवर्सिटी हिमाचल में खुली थी, और ये फोर्थ यूनिवर्सिटी थी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ एचपी, और ये यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा ज़िले में है, और ये 2009 में या फिर कुछ बुक्स में 2010 भी दिया होता है। तो आपको जो भी ऑप्शन मिले 2009 या फिर 2010, तो ये दोनों ही ऑप्शन सही हैं। तो ये ओपन हुई थी 2009 में। उसके बाद बात करें अगर फिफ्थ यूनिवर्सिटी कौन थी हिमाचल प्रदेश की, तो वो थी 2010 में ओपन हुई हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी, और ये है हमीरपुर में। अगर उसके बाद सिक्स्थ यूनिवर्सिटी की बात करें तो वो हाल ही में अभी ओपन हुई है, और ये है 2016 में एस्टेब्लिश हुई हिमाचल प्रदेश लॉ यूनिवर्सिटी, जो कि शिमला के घनाटी, शिमला से थोड़ा पीछे घनाटी जगह है, वहाँ पर है। तो ये हो गई हमारी हिमाचल प्रदेश की सभी छः यूनिवर्सिटीज़ जो कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हैं। अब देख लेते हैं हिमाचल प्रदेश की प्राइवेट यूनिवर्सिटी। आपने आजकल एग्ज़ाम का ट्रेंड देखा ही होगा, बहुत सारे एग्ज़ाम में प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के उनके नाम पूछे होते हैं और पूछा होता है कि ये कहाँ पर स्थित है। तो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इम्पोर्टेंट होगा। जैसे आपने जे ओ I T आठ सौ सतारह पोस्ट कोड वाला एग्ज़ाम दिया होगा तो उसमें भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड एग्ज़ाम पूछा था। तो चलिए प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ को देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं अरनी यूनिवर्सिटी। तो अरनी यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? ये कांगड़ा ज़िले में है और काठगढ़ नामक जगह पर। आपको काठगढ़ भी याद रखना है, कांगड़ा के काठगढ़ में है अरनी यूनिवर्सिटी। सेकंड है एपीजी, जिसको अलख प्रकाश गोयल है उसका वैसे नाम, पर उसको एपीजी ही बोलते हैं, ठीक है। तो ये शिमला घाट, शिमला के पंथा घाटी में स्थित है एपीजी यूनिवर्सिटी। थर्ड है अभिलाषी यूनिवर्सिटी, तो ये मंडी ज़िले के चैल चौक में स्थित है। अगर फोर्थ यूनिवर्सिटी की बात करें बहारा यूनिवर्सिटी, तो ये सोलन के वाखना घाट में है। बद्दी नेक्स्ट है बद्दी यूनिवर्सिटी, ये भी सोलन ज़िले में है। नेक्स्ट है करियर पॉइंट यूनिवर्सिटी, ये हमीरपुर के भोरंज में है, करियर पॉइंट यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट है I C F A I university, I C F A I university है सोलन ज़िले में, कालू झंडा नामक जगह पर, ठीक है। नेक्स्ट यूनिवर्सिटी है इंडस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी, तो इंडस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है ऊना के बाथू में। नेक्स्ट है I E C university, I E यूनिवर I E C university भी सोलन ज़िले के कालू कालू झंडा में है, ठीक है। नेक्स्ट है महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी, जिसको एम एम यू भी बोलते हैं, ये सोलन ज़िले के कुमारहट्टी में है। नेक्स्ट है महाराजा अग्रसेन यूनिवर्सिटी, तो ये भी सोलन ज़िले के कालू झंडा में है। नेक्स्ट है मानव भारती यूनिवर्सिटी, तो मानव भारती यूनिवर्सिटी कहाँ है? सोलन के कुमारहट्टी में, ठीक है। मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ हमारे सोलन ज़िले में है, सबसे ज़्यादा सोलन में है, ठीक है। तो मानव भारती के बाद नेक्स्ट है शूलिनी यूनिवर्सिटी, तो शूलिनी यूनिवर्सिटी भी सोलन के कसौली कसौली के पास है, ठीक है। नेक्स्ट यूनिवर्सिटी है इटर्नल यूनिवर्सिटी। इटर्नल यूनिवर्सिटी बाड़ू साहिब में स्थित है और बाड़ू साहिब सिरमौर में है। नेक्स्ट है श्री साई यूनिवर्सिटी पालमपुर, तो ये कांगड़ा ज़िले के पालमपुर में है श्री साई यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट है चितकारा यूनिवर्सिटी, तो चितकारा यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? ये है कालू झंडा सोलन में। तो ये रही हमारी हिमाचल की सभी private universities, sixteen private universities हैं और सिक्स हैं गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.